finance के लिए पाँच छः ग्यारह बारह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी का समय अच्छा रहने वाला है। जॉब और business के लिए अट्ठारह उन्नीस जनवरी का समय अच्छा रहेगा। स्टूडेंट और education के लिए सात आठ जनवरी का समय अच्छा रहने वाला है। लव और रिलेशन के लिए सात आठ बीस इक्कीस जनवरी का समय अच्छा रहेगा। मैरिज और मैरिज लाइफ के लिए ग्यारह बारह जनवरी का समय अच्छा रहने वाला रहेगा। केयरफुल डेट्स में नौ दस जनवरी का समय health के लिए केयरफुल रहें। तेरह चौदह जनवरी का समय आपको ऑब्स्टिकल देने वाला रहेगा। बाईस तेईस चौबीस जनवरी का समय आपके लिए एक्सपेंसिव रहने वाला रहेगा। नमस्कार, कुमार एस्ट्रो साइंस में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे kark लगन के लिए, cancer एसेंडेंट्स के लिए जनवरी 2024 के मंथली prediction के विषय में। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं मासिक पंचांग के विषय में। सूर्यग्रहण 16 दिसंबर 2023 से 14 जनवरी 2024 तक धनु राशि में आपके सिक्स हाउस में गोचर करेंगे और 15 जनवरी 2024 से 12 फरवरी 2024 तक ये मकर राशि में आपके सेवेंथ हाउस में गोचर करेंगे। मंगल ग्रह अट्ठाईस दिसंबर 2023 से 4 फरवरी 2024 तक धनु राशि में आपके सिक्स हाउस में गोचर करेंगे और बुध ग्रह अट्ठारह दिसंबर 2023 से 6 जनवरी 2024 तक वृश्चिक राशि में आपके फिफ्थ हाउस में गोचर करेंगे। उसके बाद ये सिक्स हाउस में आ जाएंगे 6 जनवरी 2024 से इकतीस जनवरी 2024 तक। देवगुरु बृहस्पति बाईस अप्रैल 2023 से 30 अप्रैल 2024 तक मेष राशि में आपके टेंथ हाउस में गोचर करेंगे। शुक्र ग्रह 25 दिसंबर 2023 से 17 जनवरी 2024 तक वृश्चिक राशि में आपके फिफ्थ हाउस में गोचर करेंगे। उसके बाद ये भी सिक्स हाउस में आ जाएंगे 18 जनवरी 2024 से 11 फरवरी 2024 तक ये सिक्स हाउस में गोचर करेंगे। शनि ग्रह सत्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस से उनतीस मार्च 2025 तक कुंभ राशि में अपनी दूसरी स्व राशि में आपके एट्थ हाउस में गोचर करेंगे। राहु ग्रह तीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस से सत्रह मई 2025 तक मीन राशि में आपके नाइन्थ हाउस में गोचर करेंगे और केतु ग्रह तीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस से सत्रह मई 2025 तक कन्या राशि में आपके थर्ड हाउस में गोचर करेंगे। अब मैं आपको यहाँ पर हाउसेज वाइज बताने का प्रयास करता हूँ। सबसे पहले बात करेंगे फर्स्ट हाउस के विषय में। फर्स्ट हाउस और फर्स्ट हाउस के ऊपर राहु ग्रह की एस्पेक्ट है और इसके साथ साथ देवगुरु बृहस्पति का भी केंद्र प्रभाव रहेगा, मंगल ग्रह की एस्पेक्ट रहेगी। इस समय अवधि में आपके मन के अंदर कई तरह के विचार आएंगे, कुछ धर्म कर्म से रिलेटेड विचार भी होंगे। इसके साथ साथ कुछ जिम करना, एक्सरसाइज करना, अच्छे अच्छे वाहनों का सुख लेना, इन चीज़ों का सुख आपको इस समय में मिलता हुआ दिखाई देता है। इस समय में आप जोश के साथ होश ना खोएं। इस सूत्र को अगर पूरे महीने लागू करके चलेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। संभावना ये बनती है कि होश के साथ, जोश के साथ होश खो बैठना, ये यहाँ पर संभावना बनती है। इस समय में जो भी कार्य करें उस कार्य को एक डिसिप्लिन से, एक प्लानिंग से और जजमेंट करके, काफ़ी अच्छी प्रकार से जजमेंट कर, कर करके करें। आप कोई नया कार्य शुरू करते हैं उसके लिए थोड़ा सा केयरफुल रहें। इसके साथ साथ इस समय में आपको नज़र दोष होना यहाँ पर दिखाई देता है। आपकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी दिखने वाली है, धार्मिक भी आप रहेंगे और हेल्थी भी दिखाई देंगे। इसके साथ साथ नज़र दोष होने की संभावना दिखाई देती है, तो समय समय पर नज़र दोष उतरवाते रहें, लाभदायी रहेगा। इसके साथ साथ सर मस्तिष्क में किसी प्रकार से दर्द होना ये भी दिखाई देता है, तो उसके लिए थोड़ा केयरफुल रहेंगे तो लाभ लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके साथ साथ इस समय में आप कूटनीतिक कार्यों के माध्यम से अपने सभी कार्यों को पूर्ण करा पाएंगे, संभावना यहाँ पर बनती दिखाई देती है। अब बात करेंगे आपके सेकंड हाउस के विषय में। सेकंड हाउस के लॉर्ड, देखिए सेकंड हाउस के ऊपर एक तो शनि ग्रह की एस्पेक्ट है और सेकंड हाउस के लॉर्ड सूर्य ग्रह जो कि आपके सिक्स और सेवन्थ हाउस में गोचर करेंगे। देखिए 16 दिसंबर 2023 से 14 जनवरी 2024 तक का समय विशेष तौर से आपको अपने आँख, नाक, कान, गले और दांतों से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए केयरफुल रहना है। अगर इनमें से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं उसके लिए थोड़ा केयरफुल रहें और अगर कोई डिजीज़ है तो डॉक्टर से समय पर कंसल्ट लेकर चलेंगे तो लाभदायी रहेगा। इसके साथ साथ घर परिवार का माहौल थोड़ा सा अग्रेसिव रह सकता है, उसे आप बैलेंस बनाने का प्रयास कीजिए या वहाँ पर किसी प्रकार से मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना दिखाई देती है। जब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो लाभदायी रहेगा। इसके साथ साथ देखिए 15 जनवरी 2024 के बाद का समय, ये समय आपके लिए बहुत अच्छा दिखाई देता है। इस समय में आपको अच्छे घर परिवार का सुख प्राप्त होना, अच्छे धन का सुख प्राप्त होना, अच्छे स्वादिष्ट भोजन का लाभ प्राप्त होना, सिंगिंग इत्यादि चीज़ों से आनंद प्राप्त करना, इन सब चीज़ों का लाभ प्राप्त होता है। इसके बाद बात करेंगे आपके थर्ड हाउस के विषय में। थर्ड हाउस में केतु ग्रह और थर्ड हाउस में केतु ग्रह और थर्ड हाउस के लॉर्ड बुध ग्रह जो कि आपके फिफ्थ और सिक्स हाउस में गोचर करेंगे। देखिए 6 जनवरी 2024 तक का समय तो स्टूडेंट अपनी education के अंदर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। इसके साथ साथ पड़ोसियों से, सिबलिंग्स के साथ में अगर कोई डॉक्यूमेंटेशन होना है उसे 6 जनवरी 2024 तक करेंगे तो बहुत अच्छा समय रहेगा। समय में आपके सभी कार्य आसानी से पूर्ण होते दिखाई देंगे। इसके साथ साथ आप अगर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से किसी गैजेट का प्रयोग करके, किसी सॉफ्टवेयर का प्रयोग करके कार्य करेंगे तो इस समय तक आपको अच्छे रिजल्ट मिलते हुए दिखाई देते हैं। यात्राएं करने के लिए समय अच्छा दिखाई देता है। इस समय में यात्राएं करना, नए क्लाइंट कस्टमर ऐड कर पाना लाभदायी रहेगा और इस समय में कोई राइटिंग इत्यादि से रिलेटेड कार्य करते हैं तो उसके अंदर भी लाभ मिलता दिखाई देता है। परंतु 7 जनवरी 2024 से 31 जनवरी 2024 तक का समय, ये समय आपको आपके सिबलिंग्स, पड़ोसियों के साथ या किसी भी कंपनी के साथ या किसी व्यक्ति के साथ अगर कोई डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, कोई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह साइन करते हैं तो उसमें केयरफुल रहना चाहिए। उसमें आपको परेशानियां हो सकती हैं, अभी नहीं, आने वाले समय में किसी प्रकार की परेशानी यहाँ पर फेस करनी पड़ सकती है। उन चीज़ों का ध्यान रखकर चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से कोई कार्य करते हैं उसमें ग्रोथ की कमी दिखाई देना यहाँ पर देख देखा जा सकता है। इसके साथ साथ इस समय में आपको जो भी आप मेल इत्यादि लिखते हैं, सॉफ्टवेयर का प्रयोग करते हैं, अगर कोई सॉफ्टवेयर परचेज़ करना है, कोई नया गैजेट आपको परचेज़ करना है तो उसके लिए आपको रुक जाना चाहिए इकतीस जनवरी 2024 तक के लिए। अगर 6 जनवरी तक परचेज़ कर लेते हैं तो अच्छा है, उसके बाद परचेज़ ना किया जाए, थोड़ा रुका जाए, क्योंकि इस समय अवधि के अंदर 7 जनवरी 2024 के बाद से अगर आप कोई गैजेट परचेज़ करेंगे तो उसका जो लाभ आपने सोचा था, जो आपने उससे एक्सपेक्टेशन की थी कि ये लाभ आपको होगा, वो लाभ आप प्राप्त नहीं कर पाएंगे। उनमें परेशानियां, किसी प्रकार की दिक्कत यहाँ पर दिखाई देती है। नौकर चाकर भी इस समय में किसी न किसी प्रकार से परेशानी का कारण बन सकते हैं, तो उनकी भी, उनके भी बारे में ध्यान रख के चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। कोई टूर ट्रैवल करते हैं तो अपने कीमती सामान को केयरफुल रखने का प्रयास करें इस समय पर, बिना बात की चिंताएं और इसके साथ साथ कुछ सामान का मिसिंग होना यहाँ पर दिखाई देता है। उन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, लाभदायी रहेगा। इसके बाद बात करेंगे आपके फोर्थ हाउस के विषय में। फोर्थ हाउस के ऊपर देवगुरु बृहस्पति की एस्पेक्ट है और देवगुरु बृहस्पति के साथ साथ हाँ, और देखिए देवगुरु, अच्छा, फोर्थ हाउस के लॉर्ड शुक्र ग्रह जो कि आपके फिफ्थ और सिक्स हाउस में गोचर करेंगे। देखिए यहाँ पर 17 जनवरी 2024 तक का समय तो अगर आप कोई घर परचेज़ करना चाहते हैं, व्हीकल परचेज़ करना चाहते हैं, उनके लिए अच्छा दिखाई देता है। इसके साथ साथ आप अपनी माता या माता तुल्य स्त्रियों से कोई लाभ लेना चाहते हैं, धन लाभ लेना चाहते हैं, कोई एडवाइस लेना चाहते हैं, उसके लिए समय लाभदायी दिखाई देता है। इस समय में घर परिवार के सदस्यों के अंदर वृद्धि होना, घर के अंदर कोई मांगलिक कार्य होना, इन चीज़ों का लाभ आपको मिलता हुआ दिखाई देता है। ऐसे प्रकार से अच्छा समय दिखाई देता है। इसके बाद में आप देखिए 18 जनवरी 2024 से 11 फरवरी 2024 तक का समय, ये समय घर अगर आपने परचेज़ कर लिया है, उसकी रजिस्ट्री करानी है, कोई डॉक्यूमेंटेशन का कार्य है तो उसके लिए थोड़ा रुक जाए। इस समय में डॉक्यूमेंटेशन ना कराएं। अगर कोई व्हीकल परचेज़ किया है, उसकी आरसी वगैरह या कोई डॉक्यूमेंट पेंडिंग है तो उसे इस समय में आप अगर डॉक्यूमेंटेशन का कार्य करते हैं तो उसके लिए रुक जाना चाहिए, थोड़ा पोस्टपोन कर लिया जाए। अगर पॉसिबल है तो पोस्टपोन करके चलेंगे, लाभदायी रहेगा। और इसके साथ साथ इस समय में माता और माता तुल्य स्त्रियों की health के लिए थोड़ा सा केयरफुल आ जाए। उनकी health के लिए आपका कुछ दिन यहाँ पर खर्च होता हुआ दिखाई देता है, उन चीज़ों के विषय में ध्यान रखेंगे तो लाभदायी रहेगा। इसके बाद बात करते हैं आपके फिफ्थ हाउस के विषय में। फिफ्थ हाउस में शुक्र ग्रह और बुध ग्रह गोचर कर रहे हैं और, और देखिए फिफ्थ हाउस के ऊपर शनि ग्रह की एस्पेक्ट है और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड मंगल ग्रह जो कि आपके सिक्स हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए विशेष तौर से जो स्टूडेंट हैं वे इस समय में मिसगाइड हो सकते हैं। education के साथ साथ लव रिलेशन इत्यादि चीज़ों की तरफ उनका रुख हो सकता है, उन्हें इस चीज़ से बचना चाहिए। इसके साथ साथ इस समय में गैजेट इत्यादि का प्रयोग करते हैं तो विशेष तौर से देखिए 6 जनवरी तक का समय तो ठीक है, गैजेट से आप लाभ उठा पाएंगे, परंतु 6 जनवरी के बाद से गैजेट भी आपको परेशानी का कारण दे सकते हैं या आपका जो मन है वो गैजेट या फीमेल कॉस्मेटिक की चीज़ें और व्हीकल इत्यादि के लिए लालायित हो सकता है और उनसे आपको किसी न किसी प्रकार की परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। इस समय अवधि में विशेष तौर से कोई लव रिलेशन ना बनाया जाए। इस समय अवधि में कोई लव रिलेशन बनाते हैं तो वो आपके लिए फिर परेशानी का कारण बन सकता है। इसके साथ साथ अगर आप संतान अगर आप संतान को कंसीव कराना चाहते हैं तो आप देखेंगे कि 6 जनवरी दो, ये सारा समय देखिए, ये पूरा महीना संतान को कंसीव कराने में थोड़ी सी दिक्कत दिखाता है, परंतु थोड़े प्रयास, थोड़ी astrology कंसल्टेशन और रेमेडी के माध्यम से और डॉक्टर से कंसल्टेशन लेकर के आप संतान को कंसीव भी करा पाएंगे। एक अच्छी संतान यहाँ पर फिर कंसीव होती दिखाई देती है। इसके साथ साथ क्रिएशन से रिलेटेड कुछ कार्य करते हैं, उसके अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म तो कर पाएंगे, बहुत अच्छा आप उसे डॉक्यूमेंट या ये कहें कि कोई भी प्रोजेक्ट सबमिट करना है उसे बहुत अच्छे प्रकार से कर पाएंगे, परंतु उसका रिजल्ट उतनी मात्रा में प्राप्त होता दिखाई नहीं देता है जितनी आपने एक्सपेक्टेशन की थी और जितना आपने उसके लिए हार्ड वर्क किया था। उन चीज़ों के लिए ध्यान रख कर चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद बात करेंगे आपके सिक्स हाउस के विषय में। सिक्स हाउस में सूर्य और मंगल ग्रह और शुक्र और बुध यहाँ आ जाएंगे, सूर्य आगे चले जाएंगे और देखिए, और सिक्स हाउस के ऊपर देवगुरु बृहस्पति की एस्पेक्ट का होना और सिक्स हाउस के लॉर्ड देवगुरु बृहस्पति जो कि आपके टेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। अगर आप अपने कार्य व्यवसाय के लिए आप जॉब करते हैं, business करते हैं, धन की आवश्यकता है तो वो आपको आसानी से मिलता हुआ दिखाई देता है। अपने मैटरनल अंकल आंटी से अगर धन की इच्छा रखते हैं या कोई एडवाइस लेना चाहते हैं वो आपको मिलती हुई दिखाई देती है। इस समय में उनसे वार्तालाप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अपने व्यापार व्यवसाय की उन्नति के लिए अगर आप कुछ कार्य करते हैं तो अच्छा रिजल्ट यहाँ पर मिलता दिखाई देगा। कोई नया व्यापार स्टार्ट करना चाहते हैं, ब्रांच ऑफिस खोलना चाहते हैं, फ्रेंचाइजी सेल करना चाहते हैं, नया प्रोडक्ट सर्विस अपने कार्य में ऐड करना चाहते हैं, उसके लिए समय काफ़ी अच्छा रहता है, वो दिखाई देता है। समय का भरपूर लाभ आप उठा पाएंगे। इसके साथ साथ गवर्नमेंट के साथ अगर कोई आप डॉक्यूमेंटेशन करते हैं या गवर्नमेंट के साथ कोई कार्य है तो उसे आप 15 जनवरी 2024 के बाद कर लें। आपके जीएसटी वगैरह है या आप रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं कंपनी का, उन कार्यों को इस समय में करा जाएगा तो लाभदायी रहेगा। ये समय विशेष तौर से KARK लगन वाले व्यक्तियों के लिए अगर कोई नया व्यापार व्यवसाय स्टार्ट करना चाहते हैं, कोई नई जॉब ज्वाइन करना चाहते हैं उसके लिए, या व्यापार में एक्सपेंशन करना चाहते हैं, नया प्रोडक्ट सर्विस लाना चाहते हैं, फैक्ट्री में नई मशीनें लाना चाहते हैं, उसके लिए अच्छा दिखाई देता है। इन सब चीज़ों को करने से आपको लाभ की प्राप्ति होती दिखाई देती है। सब चीज़ों के लिए अच्छा दिखाई देता है। इसके साथ साथ एनिमी इस समय में आपको परेशान नहीं कर पाएंगे। आप पूजा पाठ, धर्म कर्म, इन सब चीज़ों के माध्यम से उन्हें दूर भगा पाएंगे, वे आपको परेशान नहीं करेंगे। इसके बाद बात करेंगे आपके सेवन्थ हाउस के विषय में। सेवन्थ हाउस के लॉर्ड शनि ग्रह जो कि अपनी दूसरी स्वराशि में आपके एट्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और सेवन्थ हाउस के ऊपर रिस्पेक्ट भी है और देखिए केतु ग्रह की एस्पेक्ट भी है। देखिए इस समय में आप देखेंगे आपका जो स्पाउस है या पार्टनर है वो थोड़ा सा धार्मिक होगा, परंतु किसी डिसीजन को लेने वाली कंडीशन में नहीं होगा। उनके द्वारा लिए हुए डिसीजन इस समय में ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं दिखाई देते। और इस समय में अगर आप कोई पार्टनर या business पार्टनर अपने व्यापार में ऐड करना चाहते हैं तो उसे थोड़ा सा जांच परख करके आप करेंगे। उनका पिछला आप जो रिकॉर्ड है, हिस्ट्री है, उसे एक बार चेक करके करेंगे तो लाभ प्राप्त हो पाएगा। व्यापार जगत में कार्य अच्छे, कार्य क्षेत्र में अच्छी उन्नति मिलती दिखाई देती है, परंतु थोड़ा सा हार्डवर्क स्ट्रेस रहेगा। उन चीज़ों को आप मैनेज करके चलेंगे तो व्यापार जगत में भी आपको लाभ मिलने की संभावना दिखाई देती है। समय काफ़ी अच्छा है, इस समय का भरपूर लाभ उठाने का प्रयास करेंगे तो अच्छा रिजल्ट मिलता दिखाई देगा। इसके बाद बात करते हैं आपके एट्थ हाउस के विषय में। एट्थ हाउस के लॉर्ड शनि ग्रह जो कि एट्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और देखिए यहाँ पर शनि का आना ये आपको पैतृक संपत्ति के लिए लाभ दिलाता हुआ दिखाई देता है। किसान भाई हैं, भूमि भूमि से संबंधित चीज़ों से उन्हें लाभ मिलता दिखाई देता है। और अगर साइंटिस्ट हैं, पीएचडी इत्यादि कर रहे हैं तो उन्हें अपने क्षेत्र के अंदर सफलता मिलने के पूरे पूरे चांसेस बने हुए हैं। इस समय में पूरा आ, जो प्लेनेटरी पोजीशन है वो आपको सपोर्ट कर रहा है कि आप सक्सेस प्राप्त करें, परंतु ईमानदारी से, डिसिप्लिन से, प्लानिंग से और सब चीज़ों को जजमेंट करके किस समय पर क्या कार्य करना चाहिए, किस समय पर किस कार्य को नहीं करना चाहिए, इन सब चीज़ों का निर्णय करके अगर आप कार्य करेंगे तो आपको अवश्य सफलता मिलती दिखाई देती है। अगर आपको वार्षिक संपत्ति कोई प्राप्त होने वाली है तो इस समय अवधि में आपको वो मिलती हुई दिखाई देती है। उन चीज़ों का लाभ भी यहाँ पर आप प्राप्त कर पाएंगे। कुछ ओकुल्ट साइंस से रिलेटेड अगर आप कार्यों में तरक्की प्राप्त करना चाहते हैं, astrology, Numerology इत्यादि, Vastu वगैरह में, तो ये समय अवधि इन कार्यों के अंदर जाने के लिए या इन चीज़ों को सीखने के लिए या इन चीज़ों का लाभ उठाने के लिए बहुत अच्छा समय है। इन चीज़ों की मदद से ओकुल्ट साइंस या astrology के माध्यम से आप अपने आगामी भविष्य के विषय में जान करके अपने भविष्य को उत्तम बना पाएंगे, ऐसी यहाँ पर संभावना दिखाई देती है। आगे बात करेंगे आपके नाइन्थ हाउस के विषय में। नाइन्थ हाउस में राहु ग्रह और नाइन्थ हाउस के लॉर्ड देवगुरु बृहस्पति जो कि आपके टेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और नाइन्थ हाउस के ऊपर मंगल ग्रह की दृष्टि रहने वाली है। देखिए इस समय में आपको अचानक से कुछ यात्राएं करने का अवसर प्राप्त होता है। हो सकता है आप इस समय में अपने व्यापार व्यवसाय से संबंधित कुछ यात्राएं करें, फॉरेन ट्रैवल का योग भी मिलता है और कार्य व्यवसाय में भागदौड़ करके इस समय में आपको अच्छा रिजल्ट मिलता दिखाई देगा। भाग्य का भरपूर सपोर्ट मिलता दिखाई देता है। कुछ रिलीजियस ट्रैवल करने का भी प्रयास करेंगे, परंतु रिलीजियस ट्रैवल करने में थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ ऑब्स्टेकल यहाँ पर राहु ग्रह लगाते दिखाई देते हैं। अच्छे वाहनों का सुख प्राप्त हो ऐसी भी संभावना बनती है। इस समय में भाई और भाई तुल्य व्यक्तियों का भी सपोर्ट आपको मिलता हुआ दिखाई देता है। इस समय में आप राज्य शासन सरकार सत्ता से रिलेटेड व्यक्तियों की हेल्प के माध्यम से अपने जीवन में उन्नति प्राप्त कर पाएंगे, ऐसी संभावना मिलती दिखाई देती है। आगे बात करेंगे आपके टेंथ हाउस के विषय में। टेंथ हाउस में देवगुरु बृहस्पति और टेंथ हाउस के लॉर्ड मंगल ग्रह जो कि आपके सिक्स हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए, इस समय अवधि में कार्य व्यवसाय से रिलेटेड तो अच्छे रिजल्ट मिलते दिखाई देते हैं। कार्य व्यवसाय के लिए लोन लेना चाहते हैं, कोई नया व्हीकल परचेज करना चाहते हैं और ट्रक परचेज करना चाहते हैं, या आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट या कोरियर से रिलेटेड कोई कार्य है उसके लिए प्लेन बुक करना या ट्रेन बुक करना या ट्रक इत्यादि बुक करने का कार्य करते हैं तो लाभदायी रहेगा। इन सब चीज़ों का लाभ मिलता दिखाई देता है। इसके साथ साथ इस समय में कार्य व्यवसाय में उन्नति कराने वाले कार्य किए जाएँ तो लाभदायी रहेगा। और इस समय में अगर आप अपने कोई नया व्यापार स्टार्ट करते हैं उसके लिए समय उत्तम है। इस समय में नए एम्प्लॉय हायर करके आप अपने कार्य क्षेत्र में उन्नति प्राप्त कर पाएंगे। कार्य व्यवसाय में किसी प्रकार से कोई मांगलिक कार्य होना, मतलब किसी ऑफिस का इनोग्रेशन होना या कोई फैक्ट्री की ओपनिंग होना यहाँ पर दिखाई देता है। नई मशीनरी आना, इन सब चीज़ों में लाभ प्राप्त होता है। अगर आप जॉबलेस हैं तो इस समय में आपको जॉब प्राप्ति के अवसर भी प्राप्त होते हैं। आगे मैं डेट वाइज बताऊंगा, वहाँ पर आपको काफ़ी क्लियर हो जाएगा। आगे बात करेंगे, इस समय में आपके पास धन का भी काफ़ी आवागमन होगा। इसके बाद बात करेंगे आपके इलेवेंथ हाउस के विषय में। इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड, देखिए इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड जो हैं शुक्र ग्रह, जो कि आपके फिफ्थ और सिक्स हाउस में गोचर करेंगे और यहाँ पर ये गोचर करेंगे। देखिए शुरू का जो समय रहेगा 17 जनवरी 2024 तक का समय, ये समय में आपके पास धन का आवागमन होना, मित्रों के साथ पार्टी इत्यादि का आनंद प्राप्त करना, आपका नेम, आपकी कंपनी का नेम फेम काफ़ी मिलना यहाँ पर देखा जा सकता है। और इसके साथ साथ इस समय मित्रों का भरपूर सुख मिलता हुआ दिखाई देता है। और इसके बाद में देखिए जैसे ही 18 जनवरी 2024 के बाद का समय, ये समय आपका धन किसी न किसी प्रकार से, अगर आप लोन लेना चाहते हैं लोन के माध्यम से वृद्धि हो सकती है। और अगर आप किसी से, आपने किसी को ऋण देना है, हो सकता है आपके मित्र आपसे ऋण की डिमांड कर लें तो आपको ऋण भी देना पड़ सकता है। इन चीज़ों को ध्यान रखें। नेम फेम इस समय में थोड़ा सा डाउन हो सकता है, नेम फेम को आप स्टेबल करने का या मेंटेन करने का प्रयास कीजिएगा। इस समय में आप अधिक दूरी पर रहने वाले लोगों के साथ जुड़कर भी कुछ लाभ प्राप्त करें, संभावना बनती दिखाई देती है। इसके बाद बात करेंगे आपके ट्वेल्थ हाउस के विषय में। ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड बुध ग्रह जो कि आपके फिफ्थ और सिक्स हाउस में गोचर कर रहे हैं और ट्वेल्थ हाउस के ऊपर मंगल की एस्पेक्ट है। देखिए इस समय में विशेष तौर से आपका कुछ धन, देखिए जो एक्सपेंस होगा उसके लिए समय जो बनेगा धन एक्सपेंस करने का 7 जनवरी 2024 से लेकर के 31 जनवरी 2024 तक आपका कुछ धन, अगर आपका कोई लीगल मैटर चल रहा है, कोई कोर्ट केस इत्यादि चल रहा है, तो उसके लिए यहाँ पर धन खर्च होता दिखाई देता है। तो सबसे पहले तो यही मैं कहूँगा कि 7 जनवरी 2024 के बाद कि अपने लॉयर, एडवोकेट या किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से अपने बर्थ चार्ट को दिखा करके अपने केस से रिलेटेड भविष्य में क्या हो सकता है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करके आगे बढ़ेंगे तो लाभदायी रहेगा। इस समय में आपका जो धन है इन चीज़ों के ऊपर खर्च होना है, तो अगर पहले ही आप इस चीज़ को पता कर लेंगे कि केस किस डायरेक्शन में जाएगा, एस्ट्रोलॉजर आपके बर्थ चार्ट से बता सकता है, तो उसे आप पता कर लें ताकि आपको सफलता प्राप्त हो। उसी के अनुरूप आप फिर लॉयर से या आपका जो भी एडवोकेट है उससे बात करेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके साथ साथ इस समय में कुछ धन आपका स्वयं की health के लिए या अपने किसी परिवार के सदस्य या मित्र की health के लिए खर्च होता दिखाई देता है। उसके लिए समय रहेगा सात जनवरी 2024 के बाद का समय। ये समय आपको एनिमी कुछ परेशान करने की चेष्टा कर सकते हैं, तो उनसे बचकर रहा जाए, उनके किसी भी ट्रैप में ना फंसें, बचकर कार्य करने का प्रयास करेंगे तो लाभदायी रहेगा। इसके साथ साथ इस समय में अगर आप दान पुण्य इत्यादि करते हैं तो दान पुण्य इत्यादि के माध्यम से आपके कार्य क्षेत्र में, आपके जीवन में उन्नति के अवसर आपको मिलते दिखाई देते हैं। इसके बाद मैं आपको डेट वाइज बताने का प्रयास करता हूँ। एक जनवरी का समय, ये समय आपको अच्छा फूड, finance, अच्छी फैमिली का सुख देने वाला रहेगा। दो तीन चार जनवरी का समय, तो दो तीन चार जनवरी का समय जो रहेगा, इस समय में आप अगर मार्केटिंग इत्यादि से रिलेटेड कार्य करते हैं, सब सिबलिंग से रिलेटेड कोई कार्य है या सिबलिंग्स के साथ या अपने पड़ोसियों के साथ घूमने जाने का अवसर प्राप्त होता दिखाई देता है। इसके साथ साथ इस समय में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपने सभी कार्यों को आसानी से पूर्ण करके लाभ प्राप्त कर पाएंगे। पाँच छः जनवरी का समय, ये समय घर परिवार, देखिए पाँच छः जनवरी का समय आपको finance देने वाला भी रहेगा, अच्छा समय रहेगा। धन का आवागमन होना, घर परिवार का सुख प्राप्त होना, घर परिवार में सदस्यों की वृद्धि होना और घर के अंदर कोई मांगलिक कार्य होना यहाँ पर देखा जा सकता है। सात आठ जनवरी का समय, देखिए सात आठ जनवरी का समय स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा दिखाई देता है। स्टूडेंट इस समय में अपनी education के अंदर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, education अच्छी चलेगी। कोई नया सब्जेक्ट चूज़ करना चाहते हैं उसके लिए अच्छा दिखाई देता है। और संतान को कंसीव करने के लिए सात आठ जनवरी का समय, या आप एस्ट्रोलॉजर से कंसल्टेशन लें या, या डॉक्टर से कंसल्टेशन लेना चाहते हैं उसके लिए ये डेट अच्छी दिखाई देती है। डेट का प्रयोग करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद नौ दस जनवरी का समय, ये समय आपको थोड़ा सा अपनी स्वयं की health के लिए केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इसके साथ साथ एनिमी से बचकर रहा जाए, इन डेट में कोई सामने से जा कर के झगड़ा मोल ना लिया जाए। लोन इत्यादि लेना चाहते हैं इस डेट में लोन ले सकते हैं। इस डेट में हो सकता है आपसे कोई मित्र या आपका पड़ोसी या, या रिलेटिव लोन की डिमांड भी कर सकता है, तो बजट बना के चलेंगे, लाभदायी रहेगा। ग्यारह बारह जनवरी का समय, तो जो मैरिड है उनके विवाह के लिए अच्छे वैवाहिक जीवन इस समय में व्यतीत कर पाएंगे। घूमने जाने का अवसर मिलता दिखाई देता है, होटल मॉल रेस्टोरेंट का सुख मिलता दिखाई देता है। इसके साथ साथ ग्यारह बारह जनवरी का समय अपने पार्टनर, business पार्टनर के लिए भी अच्छा है। अगर कोई पार्टनर आप business में ऐड करना चाहते हैं उसके लिए बहुत अच्छा समय है। इसके बाद तेरह चौदह पंद्रह जनवरी का समय, तो देखिए यहाँ पर तेरह चौदह जनवरी का समय आपको ऑब्स्टेकल देने वाला रहेगा। आप सुबह ऑफिस के लिए निकल करके चलेंगे या किसी कार्य क्षेत्र के लिए निकल करके चलेंगे तो आपको वहाँ पर ऑब्स्टेकल दिखाई देंगे। इसके साथ साथ इस, इस दिन अगर आपकी एज ज़्यादा है तो आपको विशेष तौर से पाइल्स इत्यादि से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है, डिजीज़ होती है, उनके लिए बचकर रहना चाहिए। और इस समय में विशेष तौर से आपको अपने गुप्तांग से रिलेटेड चीज़ों के लिए भी केयरफुल रहना चाहिए। इसके बाद हाँ, अगर आपका कोई वार्षिक संपत्ति रिलेटेड कार्य पेंडिंग है या आपके स्पाउस के परिवार वालों से आपको कुछ कुछ चल अचल संपत्ति मिलने वाली है तो इस दिन थोड़ा सा प्रयास, हार्डवर्क अधिक करने के बाद आपको वो मिलती हुई दिखाई देती है।
सोलह सत्रह जनवरी का समय, ये समय आपके लिए अच्छा दिखाई देता है। और देखिए सोलह सत्रह सोलह सत्रह जनवरी का समय, इस दिन आपको अगर फ़ॉरेन जाना है उसके लिए या लॉन्ग डिस्टेंस की ट्रैवल कराने के लिए अच्छा समय दिखाई देता है। और अगर आप फ़ॉरेन जाना चाहते हैं, वीज़ा पीआर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, इस दिन का प्रयोग करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। कुछ रिलीजियस ट्रेवल इस समय में करने का प्रयास कर सकते हैं, परंतु थोड़ा ऑब्स्टेकल आएगा, उसे जंप करके आप रिलीजियस ट्रेवल भी करके लाभ प्राप्त कर पाएंगे। अट्ठारह उन्नीस जनवरी का समय, ये समय आपके लिए काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। अट्ठारह उन्नीस का समय आपको धन दिलाने वाला रहेगा। जॉब का या business में एक्सपेंशन करना चाहते हैं, जॉब ज्वाइन करना चाहते हैं, जॉब में प्रमोशन चाहते हैं, उसके लिए समय अच्छा दिखाई देता है। इस समय में आप अपने ऑफिस में नए एम्प्लॉय हायर करके, नई मशीनरी ला करके या फैक्ट्री का एक्सपेंशन करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद बीस इक्कीस जनवरी का समय, देखिए बीस इक्कीस जनवरी का समय, ये भी इसमें बीस इक्कीस जनवरी का समय भी आपके पास धन का आवागमन होना, सही प्रकार से अच्छे धन का सुख प्राप्त होना, इसके साथ साथ मित्रों का सुख होना, मित्रों के साथ पार्टी इत्यादि एंजॉय करना और नेम फेम में वृद्धि होना यहाँ पर देखा जा सकता है। इसके बाद बाईस तेईस चौबीस, देखिए बाईस तेईस चौबीस जनवरी का समय आपके लिए एक्सपेंसिव रहने वाला रहेगा। इस दिन आपका कुछ धन मेडिकल, मेडिसिन, हॉस्पिटल, दंड बंधन, कारागार या डोनेशन इत्यादि कार्यों पर खर्च होता दिखाई देता है। अगर आप फॉरेन जाना चाहते हैं तो इस दिन टिकट इत्यादि बुक करा सकते हैं, कराना लाभदायी रहेगा। पच्चीस छब्बीस जनवरी का समय, ये दिन आपके सबसे अच्छा दिखाई देता है। इस दिन आप काफ़ी खुश रहेंगे, आपका मन प्रसन्न रहेगा और इस दिन आप अपने आगामी भविष्य के लिए कुछ योजना बना सकते हैं, अपने बच्चों के लिए कुछ सोच सकते हैं कि बच्चों के भविष्य के लिए क्या प्लानिंग की जाए। इन सब चीज़ों के लिए इस समय आपको मन का एक सुकून देने वाला रहेगा, मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। इस दिन सिंगिंग इत्यादि का भी लाभ आप उठाते दिखाई देंगे। सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस जनवरी का समय, ये समय आपको देखिए सत्ताईस अट्ठाईस का समय आपको धन देने वाला रहेगा। ये समय आपको अच्छा, आपके लिए अच्छा दिखाई देता है। और इस समय में परिवार का सुख होना, परिवार के सदस्यों के साथ आनंदमय समय व्यतीत करना, स्वादिष्ट भोजन का लाभ होना, सिंगिंग इत्यादि का लाभ होना, सब चीज़ों का लाभ मिलता हुआ दिखाई देता है। इसके बाद तीस इकतीस जनवरी का समय, देखिए अगर आप मार्केटिंग इत्यादि से रिलेटेड कुछ कार्य करते हैं तो इस, इस दिन आपको मार्केट में जाने से लाभ होगा, धन का धन का लाभ होना, कुछ नए क्लाइंट कस्टमर ऐड करके लाभ प्राप्त कर पाना, सिबलिंग्स और पड़ोसियों के साथ कहीं यात्रा का योग बनता है, कहीं छोटी दूरी की यात्रा भी कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पर दिखाई देता है। नौकर चाकर का भरपूर सुख इस समय में आपको मिलता हुआ दिखाई देता है। तो ये था kark लगन के लिए january 2024 का Monthly Prediction. और मेरे इस वीडियो को प्रेम पूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेम पूर्वक बनाने के लिए आपका प्रेम पूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।